जैन पाकशाला पाठशाला सरला के साथ में आज हम बात करेंगे रक्षा बंधन पर्व की, कि रक्षा बंधन पर्व जैन संस्कृति में क्यों मनाया जाता है और क्या वजह थी इसके मनाने की और कैसे मनाया जाता है। बात है मुनि सुव्रतनाथ भगवान के समय की। उस समय उज्जैनी नगरी में राजा शिववर्मा राज्य करते थे। उनके चार मंत्री थे, बलि, नमुची, बृहस्पति और प्रहलाद। वे जैन धर्म के विद्वेषी थे और जैन मुनियों को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे। और लेकिन वो मंत्री बड़े अच्छे थे, इसलिए राजा के यहाँ बहुत आराम से सम्मानपूर्वक रहते थे। एक बार उस नगरी में सात सौ मुनियों का संघ आया। आचार्य अकंपन उनके स्वामी थे और सारे नगर के लोग उनके दर्शन करने गए। राजा भी मंत्रियों के साथ उनके दर्शन करने गया। मंत्रियों की इच्छा तो नहीं थी, लेकिन महाराज के साथ जाना पड़ा। और वहाँ पहुंचकर मुनिराज को पता चल गया कि इस राज्य के मंत्री जैन धर्म के विद्वेषी हैं। तो उन्होंने मुनिराजों को कह दिया था सबसे कि भाई आप यहाँ पर मौन रखना, राजा और उनके राज्य के मंत्रियों या बड़े लोगों से बात मत करना। ठीक है, पर एक महाराज जिनका नाम श्रुत सागर था, वो नगर में आहार के लिए गए हुए थे, इसलिए उन्हें इस आज्ञा का पता नहीं था। जब राजा मंत्रियों सहित मुनिराज के दर्शन करने आया तो सभी मुनिराजों ने मौन धारण कर रखा था। राजा उनकी शांति देखकर बहुत प्रभावित हुए और दर्शन करके लौटने लगे। लेकिन मुनि राजों की चुप्पी को देखकर मंत्री पूरे रास्ते उनकी निंदा करते रहे कि देखो ये जवाब भी नहीं दे रहे हैं, आपको आशीर्वाद भी नहीं दिया, ऐसे ऐसे करते जा रहे थे। इतने में सामने से श्रुतसागर मुनिराज पधार रहे थे आहार चर्या करके, तो उन्होंने उनसे वाद विवाद शुरू कर दिया। पर मुनिराज से तो वो कुछ देर भी नहीं जी वाद विवाद कर सके और एकदम से उनको चुप होना पड़ा। तो वे बड़े अपमानित हुए और उन्होंने उनसे बदला लेने की ठानी। और इधर श्रुतसागर मुनिराज ने आचार्य श्री के पास जाकर कहा कि रास्ते में ऐसी ऐसी घटना हुई। तो आचार्य श्री ने कहा, अरे तुमने ये क्या कर दिया, अब तो मुनि संघ पे घोर उपसर्ग होने वाला है, कष्ट आने वाला है, क्योंकि वो मुनिराज निमित्त ज्ञानी थे। अब उन्होंने कहा कि भैया महाराज जी, अब मुझे आप बताओ, मुझे प्रायश्चित दो, मुझे आज्ञा दो कि मैं क्या करूं। तो मुनिराज ने कहा आचार्य श्री ने कि भाई तुम्हारे लिए प्रायश्चित यही है कि आपने जिस स्थान पर ये वाद विवाद हुआ था उसी स्थान पर जाकर आप ध्यान में मग्न हो जाओ। महाराज ने कहा ठीक है। तो वो उसी स्थान पर जाकर ध्यान में निमग्न हो गए। और जब रात्रि का समय हुआ तो चारों मंत्री आए मुनिराजों पर उपसर्ग करने की नीयत से कि इन साधुओं की वजह से हमारा अपमान अपमान हुआ। लेकिन जो ही उन्होंने रास्ते में श्रुतसागर मुनिराज को देखा तो उन्होंने कहा कि चलो हम सबको दुख कष्ट देने से क्या फ़ायदा? इसी व्यक्ति ने हमारा अपमान किया था, चलो हम इन्हीं को निपटा देते हैं। यह सोचकर उन्होंने चा, उन चारों मंत्रियों ने एक साथ तलवार उठाई, परंतु मुनिराज के तपस्या के प्रभाव से वन देवता ने उन्हें कीलित कर दिया और वो वैसे के वैसी अवस्था में पत्थर के जैसे हो गए और सुबह तक वैसे ही रहे। सुबह जब सारे लोग नगर के मुनिराज के दर्शन करने आने लगे तब उन्होंने रास्ते में ये दृश्य देखा तो सब बड़े दुखी हुए और तुरंत राजा को सूचना पहुंचाई गई। राजा आए, तब मुनिराज ने अपना ध्यान तोड़ा और वन देवता को कहा कि भैया इन्हें आप किलित से फ्री कर दो, इन्हें सामान्य कर दो। तो वन देवता ने उन्हें सामान्य कर दिया। तब राजा ने कहा कि लेकिन मैं उसे सामान्य इसे दंड दूंगा, इनको मृत्युदंड देना है। तो मुनिराज ने उनको क्षमा करवा दिया। तब राजा ने उन मंत्रियों को मुंह काला करके उनको नगर से निकलवा दिया। इधर ये मंत्री यहाँ से निकलकर घूमते घूमते हस्तिनापुर पहुँचे और उधर ये मुनिराज भी धीरे धीरे विहार करते हुए उस तरफ ही बढ़ने लगे और हस्तिनापुर नगर में पहुँच के वहाँ के राजा और हस्तिनापुर में पहुंचकर वहाँ के राजा पद्म के वे मंत्री बन गए, क्योंकि वे बुद्धिमान तो थे ही। और हस्तिनापुर के राजा पद्म का एक आज्ञाकारी राजा था सिंहबल, जो कि उन दिनों उससे विरुद्ध हो गया था, उद्दंड हो गया था, उनका कहना नहीं मानता था। तब राजा ने, तब इन मंत्रियों ने अपनी बुद्धि चातुर्य से उस राजा को बांधकर इनके सामने पेश किया, राजा पद्म के सामने। तो वे बड़े प्रसन्न हुए और उनसे कहा कि मांगो तुम्हें क्या वरदान चाहिए। तो उन्होंने कहा कि महाराज हमारा वरदान आप, आप अपने पास धरोहर रख लीजिए, जब हमें आवश्यकता होगी हम मांग लेंगे। तब मुनिराज अकंपनाचार्य विहार करते करते अपने संघ के साथ हस्तिनापुर आए। नगर के लोग उनके दर्शनार्थ जाने लगे और जब मंत्रियों को पता चला कि ओहो ये वही मुनिराज हैं जिनकी वजह से कि हमें देश निकाला मिला था उज्जैनी से, तब उन्होंने कुछ प्लान बनाया उनको मारने का। तब उन्होंने राजा पद्म के पास जाकर कहा कि महाराज हमें तो हमारा वो वरदान चाहिए। तो महाराज ने कहा बोलो तुम्हें क्या चाहिए। तो उन्होंने कहा कि नहीं महाराज हमें ना सात दिन का राज्य दे दीजिए। तब राजा ने कहा ठीक है। उनको सात दिन के लिए राज्य दिया, स्वयं महल में चले गए। अब इन्होंने मंत्रियों ने उन मुनिराजों ने जहाँ वन में वो विराजमान थे उनके चारों ओर एक बाड़ा बनवाया। उसमें उसके आसपास खूब सारी चर्बी, मांस, पशु और गंदी गंदी चीज़ें वहाँ पे इकट्ठी कर दी और उनमें आग लगा दी।
जला दिया तो इससे उनको बहुत ही उपसर्ग हुआ, उससे इतना धुआँ और घुटन और घबराहट मुनिराजों के बिल्कुल प्राण कंठ तक आ गए। यहाँ तक तो ये चल रहा है। उधर ये जो राजा पद्म थे हसनापुर के, उनके पिताजी और उनके भाई, छोटे भाई, जिनका नाम था विष्णु कुमार, वो दोनों मुनि बन गए थे। और विष्णु कुमार मुनिराज को तो चारण रिद्धि भी प्राप्त हो गई थी। और ऐसे समय पे जब एक शुल्लक जी ने उनसे आके कहा कि हे मुनिराज, हसनापुर में तो इतनी मुनिराजों पर घोर संकट आया हुआ है, उसको आप दूर कर सकते हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं क्या कर सकता हूँ? तो उन्होंने कहा कि नहीं, आप कर सकते क्योंकि आपको विक्रिया रिद्धि प्राप्त हुई है। तो उन्होंने कहा मुझे नहीं पता। तो उन्होंने देखा कि क्या वाकई मुझे विक्रिया रिद्धि प्राप्त हो गई है? तो उन्होंने हाथ लंबा किया तो वो बहुत दूर तक चला गया। तो वो समझ गए कि उन्हें विक्रिया रिद्धि हो गई है। तो उन्होंने कहा ठीक है। तब वे हसनापुर आए और सबसे पहले तो अपने भाई के पास पहुँचे। उन्हें डांट लगाई कि देखो तुम्हारे राज्य में ऐसा क्या हो रहा है। तो भाई ने अपनी व्यवस्था बताई कि मैं क्या करूँ, मैंने तो इनको वचन दिया था कि मैं तुमको सात दिन का राज्य दूंगा और वे राज्य लेके ऐसे दुष्कर्म कर रहे हैं, पाप का काम कर रहे हैं। तो मुनि महाराज ने कहा कि ठीक है। तब उन्होंने अपना रूप बदला, वामन बटुक का वेश बनाया और श्लोक उच्चारण करते हुए उसकी यज्ञ भूमि के पास पहुँचे। वहाँ पर जाकर बड़े अच्छे से मीठे स्वर में वो वेद मंत्रों का उच्चारण करने लगे। तो वो ब्राह्मण जो मंत्री थे वो चारों, वो बड़े प्रसन्न हुए। उन्होंने कहा बटुक महाराज आपको क्या चाहिए, हम आपको किमिचिक दान देंगे, जो आप मांगोगे वो देंगे। उन्होंने कहा कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ तीन पग भूमि चाहिए। उन्होंने कहा बस इतनी सी, इससे क्या होगा? उन्होंने कहा नहीं, मैं आपकी नहीं मेरे पाँव से नाप के लूँगा। उन्होंने कहा आपके पाँव तो बहुत छोटे। उन्होंने बोला कुछ नहीं, आपको देना है तो दो, नहीं तो मैं जाता हूँ। तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं महाराज ले लीजिए, हमारे यहाँ से कोई खाली हाथ नहीं जाएगा क्योंकि हम यज्ञ कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा ठीक है। तब मुनिराज जो ही उन्होंने संकल्प किया भूमि देने का, तो मुनिराज ने विक्रिया से अपना पैर बढ़ाया, अपना आकार बढ़ाया और एक पैर पहुंचा मानुषोत्तर पर्वत पे और दूसरा पैर पहुंचा सुमेरु पर्वत पे। दो डग उन्होंने कर लिए। बोला अरे अब तीसरा डग मैं कहाँ रखूँ, तू बताओ। उनका हवा आसमान में हवा, हवा में उनका पाँव लहराने लगा। उन्होंने कहा मैं तुम्हारे सिर पे रखता हूँ, बोलो कहाँ रखूँ। तो बलि ने त्राही त्राही मच गई पूरी संसार में और बलि ने उनके चरणों में गिर के क्षमा मांगी। तब मुनिराज ने अपनी विक्रिया समेटी और उसे कहा कि ये क्या पाप का काम कर रहे हो, चलो मुनिराजों को कष्ट हटाओ, उनके सारे सब हटाओ और उनको सही करो। तब उन्होंने सब हटाया और उनको मुनिराजों को उस बाड़े से बाहर किया। अब तब मुनिराजों की हालत बहुत ख़राब हो चुकी थी, वो बहुत ही गला रुंध गया था, धुएं से परेशान, उनका सिर वगैरह सब, वो बहुत दुखी थे, उनकी स्थितियाँ बहुत गंभीर थी और उनका गला ऐसा हो गया था कि उसमें से भोजन वो कर तक, भोजन तक नहीं कर पाए, ऐसी स्थितियाँ बन गई थी। तब मुनि, तब वहाँ के श्रावकों ने उनकी बहुत अच्छे से वैयावृत्ति की और वैयावृत्ति करने के बाद उन्होंने उनको आहार कराया। आहार में उनको उस दिन नरम नरम सेवइयाँ और खीर, दूध आदि इस तरह के नरम नरम उनको वस्तुएँ आहार में दी ताकि उनके गले में उतर सके। और वो सात सौ मुनिराज थे, लेकिन श्रावक तो हज़ारों थे। जिनके घर में मुनिराज नहीं आए, उन्होंने द्वार पर उनका चित्र बनाकर उनकी पूजा करके ही अपने मन में संतोष किया। इस प्रकार इस दिन, जिस दिन ये उपसर्ग दूर हुआ था, उस दिन था श्रावण शुक्ल पूर्णिमा, यानी रक्षाबंधन का दिन। और उसी दिन की याद स्मृति में ये रक्षाबंधन का पर्व सब जैनी मनाते हैं। और इस दिन मुनि महाराज की वैयावृत्ति का, उनकी सुरक्षा का संकल्प करते हैं, साधर्मियों की सुरक्षा का संकल्प करते हैं और इसी के प्रतीक स्वरूप अपनी अपनी कलाइयों में रक्षा सूत्र बांधते हैं और बंधवाते हैं और इस परंपरा का पालन करते हैं और इसी को याद करते हुए इस दिन खीर अक्सर बनाते हैं कि और मुनि महाराज अगर उपलब्ध हों या आपके यहाँ हों तो उनको आहार दान करते हैं और बड़ी खुशी खुशी इस पर्व को मनाकर इस साधु सेवा के पर्व की स्मृति को ताज़ा करते हैं। इस तरह रक्षाबंधन का पर्व मनाया जाता है ताकि हम भी मुनिजनों की सुरक्षा और सेवा का ख्याल रखें।